pmc हिन्दी से जुड़े Latest Updates पाने के लिए हमें Social Media पर फॉलो करें।
ध्यान ही पूजा है, ध्यान ही स्तोत्र है, ध्यान ही जाप है। यदि आप पूजा, स्तोत्र और जाप करना चाहते हैं तो ध्यान करें। ध्यान हमें जीवन में सब कुछ देता है। हम इस संसार में ध्यान साधना करने और एक दूसरे से सीखने आए हैं। सीखना और आनंदित होना यही जीवन के दो पहलू हैं। जितना अधिक हम सीखते हैं उतना अधिक हम आनंदित होते हैं। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने खास कार्यक्रम hello pmc में। मैं हूं आपके साथ नम्रता। दर्शकों, इस कार्यक्रम के माध्यम से हमारा प्रयास रहता है कि हम आप सभी के ध्यान और अध्यात्म से जुड़े सभी प्रश्नों के उत्तर आप तक पहुंचा सके। इसी श्रृंखला में आज हमारे साथ इस कार्यक्रम में मौजूद हैं स्पिरिचुअल टैबलेट काउंसलर और आनंदो ब्रह्मा नॉर्थ इंडिया की हेड Sneh Gupta जी। तो चलिए बिना देर किए कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और स्वागत करते हैं स्नेह मैम का। मैम, आपका कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
जी जी, तो दर्शकों, हम आपके साथ जुड़ चुके हैं लाइव।
नमस्कार दोस्तों।
फोन उठाए, कॉल करें और जानें अपने किसी भी प्रश्न का उत्तर। जी, तो मैम, बहुत से प्रश्न हमारे पास Social Media के माध्यम से भी आते हैं, तो इस कार्यक्रम में हम उन प्रश्नों को भी लेते हैं, तो उन प्रश्नों को भी हम आज जानेंगे, लेकिन उससे पहले हमारे आज के दर्शक जुड़ चुके हैं, तो आइए जान लेते हैं उनका प्रश्न। हेलो
हेलो,
जी, नमस्कार, नाम बताएं अपना।
मेरा नाम है नीतू ग्रोवर,
जी, कहाँ से बात कर रहे हैं?
दिल्ली से।
जी, क्या प्रश्न है आपका?
जैसे हम meditation करते हैं जी,
जी
जो patriji ने बता रही है, इसके बाद हमें प्राणायाम की आवश्यकता पड़ती है नहीं पड़ती हेल्थ के लिए, ठीक होने के लिए?
जी ग्रोवर जी नमस्कार। जब आप ध्यान करते हैं तो आपको ऐसा नहीं होता कि आपको प्राणायाम करना है। जब प्राणायाम क्योंकि आप करेंगे तो वो एक तरह से योग योगासन हो गया आपका। जब ध्यान करते हैं तो सिर्फ और सिर्फ आप साधारण गति से जो आप श्वास ले रहे हैं और छोड़ रहे हैं, सिर्फ उसी पे आप ध्यान केंद्रित करिए। प्राणायाम अगर आप करना चाहें तो कर सकते हैं, क्योंकि वो योगासन का एक पार्ट है, ध्यान का एक पार्ट नहीं है। क्योंकि Anapanasati ध्यान ही सिर्फ ध्यान है, अपनी साधारण आती जाती श्वासों पे हम ध्यान देते हैं। जो।
जी, तो सर आशा करते हैं कि आपको आपके प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। जी, तो मैम जैसे कि हम बात कर रहे थे कि हमारे पास और भी प्रश्न आते हैं, तो जान लेते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न। जी, तो मैम इनका प्रश्न है कि अगर हमें पता है कि किसी की कोई हैबिट गलत है और हमारे समझाने पर भी वो हमारी बात नहीं मान रहा, तो हम ऐसे में क्या करें?
बहुत ही सुंदर प्रश्न है ये। आ, हमें मालूम होता है कि हमारी हैबिट गलत है, लेकिन हम सामने वाले को समझाते हैं और वो फिर भी नहीं समझ पाता, तो हमें क्या करना चाहिए? ऐसे में हमें सबसे पहले अपने अंदर देखना है, अपने अंदर कमियों को देखना है, क्योंकि हम अपना ही रिफ्लेक्शन या हम कहें मिरर हम दूसरों में नज़र आता है हमें, दूसरों में यानी हमारा प्रतिबिंब सामने वाला है। अगर आपको उसके अंदर कोई कमी या आपका वो काम नहीं कर रहा या किसी प्रकार की कोई उसे आदत है और वो नहीं सुन रहा, नहीं बदल रहा, तो वो जो चीज़ है वो आप ही का रिफ्लेक्शन है, आपका ही प्रतिबिंब है। तो सबसे पहले आप उस कमी को अपने अंदर दूर करने की प्रयास कीजिए। जब आप उसे अपने अंदर से दूर करेंगे तो धीरे धीरे क्या होगा, वो हैबिट अपने आप दूसरे के अंदर से आपको नजर आती आएगी कि वो जा रही है। इसीलिए कहते हैं कि जो हम लाइक अट्रैक्ट्स लाइक, कि आप जो देख रहे हैं सामने या जो आपको नजर आ रहा है वही आपका प्रतिबिंब है।
जी, तो यानी कि अगर हम पॉजिटिव होंगे तो हमें सब कुछ पॉजिटिव ही दिखेगा।
यस, बिल्कुल ट्रू।
जी, हम इसी के साथ अगले दर्शक जुड़ चुके हैं, आइए जान लेते हैं उनका प्रश्न। हेलो
हेलो।
जी, नमस्कार, नाम बताएं अपना।
मेरा नाम तानाजी है,
जी, कहाँ से बात कर रहे हैं?
मैं बॉम्बे से बोल रहा हूँ।
जी, क्या प्रश्न है आपका?
मेरा एक मेरा एक लड़का है, तो वो जो है कि फोर्टी फोर इयर्स ओल्ड है।
जी।
उसको पहले से पच्चीस साल से उनको प्रॉब्लम है कि वो साइकिक प्रॉब्लम थोड़ा,
जी।
तो थोड़ा समझ नहीं आ रहा है कि क्या करें उसको। बहुत दवा वगैरह किया है, डॉक्टर के पास भी किया हम इधर गवर्नमेंट हॉस्पिटल में, कहीं कुछ फायदा नहीं हो रहा है।
जी।
जी सर, पहले आप ये बताइए वो ध्यान करते हैं?
वो ध्यान नहीं करता है, हम ध्यान करते हैं।
ओके, और वो शाकाहार हैं?
हाँ, मैं तो शाकाहारी हूँ, वो कभी कभी मैदा खा लेता है वो।
नहीं, तो सबसे पहले आपको उनको शाकाहार बना शाकाहारी बनाना होगा, नंबर एक।
हाँ हाँ जी।
अगर उनको साइकिक कोई भी प्रॉब्लम है, वो ध्यान की तरफ बिल्कुल भी आकर्षित नहीं होते, ध्यान नहीं करते या करना नहीं चाहते या करते ही नहीं है, मतलब किस तरह का बिहेवियर रहता है?
नहीं नहीं, करना भी नहीं चाहते और करते भी नहीं है। वो क्या है कि प्रॉब्लम है ना दिमाग की हालत उनकी ऐसी है।
ओके ओके, कोई बात नहीं। इसके लिए आपको सबसे पहले अपने घर का वातावरण थोड़ा चेंज करना होगा। आप जैसे आप, आप हैं, आपकी वाइफ है, वो ध्यान करते हैं, तो आप रेगुलर आप ध्यान कीजिए, उनके लिए नहीं, मतलब आप एक घर का जैसे कहते हैं ना वाइब्रेशंस या हम एनर्जी चेंज कर देते हैं, उस एनर्जी में आपका ध्यान का पूरा वातावरण चेंज होना चाहिए। घर में पूरा शाकाहारी माहौल होना चाहिए, मतलब आप नॉनवेज अगर खाते हैं या कोई भी, मतलब जैसे आपका बेटा कभी-कभी खाते हैं या आपके घर में भी आते हैं, तो उसको आपको बिल्कुल बंद करना होगा। और वो जो करना चाहते हैं, साइकिक लोग क्या होते हैं, उनको जो करने की क्रिएटिविटी होती है कई बार उनमें, कि उनको कोई कला है, कोई डांस है, कोई म्यूजिक है, किसी भी कला के साथ उनका लगाव है, करना जो चाहते हैं, वो ज़रूर आप देखें कि वो उनके अंदर आपको निकालनी पड़ेगी। मतलब वो आपको प्रयास करना है कि वो कोशिश करें उनके अंदर जो भी कला है, किसी प्रकार का उनको शौक है, कुछ करना चाहते थे पहले वो,
तो पच्चीस साल से ऐसा ही है, वो प्रॉब्लम हो गया उनको।
नहीं वो कुछ पहले कुछ करना चाहते थे,
हाँ, वो तो स्कूल पढ़ता था।
नहीं कोई शौक रहा है उनका, ड्राइंग का, पेंटिंग का, गाना गाने का, कोई म्यूजिक का कभी?
वो जब नहीं नहीं, ऐसा कोई शौक नहीं है, खाली गाना सुनने का शौक है उसको।
हाँ, तो कोई नहीं। जैसे अब उनको गाना सुनने का शौक है तो आप एक आराम से सुंदर से म्यूजिक, पुराने सॉन्ग्स लगा सकते हैं या कोई सूदिंग सा म्यूजिक लगा सकते हैं, वो आप सारा दिन उनके रूम में चला के रखिए। आप पिरामिड लगाएं उनके कमरे में, Pyramid Energy अपने घर में पूरे में लगाएं। उनके रूम में से फालतू सामान जो अनवांटेड चीज़ें होती हैं, जो कभी यूज़ नहीं होती, वो ज़रूर आप उनके कमरे में से हटाएं। ग्रीन प्लांट्स उनके कमरे में लगाएं। वो ये एनर्जी देने वाले साधन होते हैं। तो अगर आप इस तरह के उनके कमरे में चीज़ें लगाएंगे, अपने घर में लगाएंगे और डेली हर कोई मेंबर उनके अलावा meditation करेगा, तो धीरे-धीरे उनका माहौल बदलेगा और वो भी ध्यान की तरफ और उनके अंदर जो कला है उसको आपको बाहर निकालना होगा। और इससे ज़्यादा आप, आपके जो सीनियर काउंसलर, जो आसपास आपके सीनियर मास्टर्स हैं, आप उनके रेगुलर टच में रहिए, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें आपसे बात करते हुए, रेगुलर बात करते हुए ही पता चलेंगी कि उनकी गाइडेंस उनको कैसे दी जाएगी।
जी, तो सर आशा करते हैं कि आपको आपके प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। इसी के साथ अन्य दर्शक हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आइए जान लेते हैं उनका प्रश्न। हेलो, हेलो
हेलो,
जी नमस्कार, नाम बताएं अपना।
नमस्कार, मेरा नाम प्रिया सिंह है।
जी प्रिया जी, कहाँ से बात कर रही हैं?
जी, मैं उत्तर प्रदेश से बात कर रही हूँ, आजमगढ़ जिले से।
जी क्या सवाल, जी क्या सवाल है आपका?
मेरा सवाल ये है, मेरे दो सवाल हैं। पहला कि मैं अपने इमोशंस को बैलेंस नहीं कर पाती हूँ। कभी-कभी मैं बहुत एक्साइटेड हो जाती हूँ, मैं एक्सट्रीम सेंस में पहुँच जाती हूँ, कभी-कभी मैं बहुत लो फील करने लगती हूँ, मतलब मेरे इमोशंस बैलेंस नहीं कर रहे रहते। और दूसरी चीज़, मैं बहुत ज़्यादा बोलती हूँ, उसकी वजह से मुझे बहुत सारे प्रॉब्लम होती है।
जी
मैं बहुत ज़्यादा बोल देती हूँ कभी-कभी।
जी जी
अ, प्रिया जी, आपको सबसे पहले आप ध्यान करती हैं?
पर रेगुलर नहीं हो पाता और समझ में भी नहीं आता कि कौन सा meditation करूँ कौन सा नहीं करूँ।
तो सबसे पहले तो आपको Anapanasati ध्यान करना है। Anapanasati ध्यान अगर आप यूट्यूब पे PMC चैनल हिंदी पे देखेंगे तो आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे जिसमें उसका तरीका बताया गया है। यानी कि अपनी आती और जाती श्वास पर ध्यान केंद्रित करना। आंखें बंद करें, अपने हाथों को क्रॉस करें, पैरों को क्रॉस करें और जो आप श्वास नॉर्मल ले रहे हैं, अभी ले रहे हैं, आंखें बंद करके सिर्फ उसे ऑब्जर्व करना। ये एक Anapanasati ध्यान का तरीका होता है। आप इसे रेगुलर कीजिए, मिनिमम उतने मिनट्स तो कीजिए जितनी आपकी एज है। आपसे एक बार में नहीं बैठा जाता तो आप पंद्रह पंद्रह मिनट करके चार बार कर सकते हैं, तीन बार कर सकते हैं या ज़्यादा समय बढ़ा सकते हैं। जब तक आप ध्यान नहीं करेंगे तो आप अपने इमोशंस को नहीं समझ पाएंगे, क्योंकि ध्यान आपको जागरूक करता है, आपको अवेयरनेस देता है। तो वो धीरे धीरे जब आपकी ध्यान की अवधि बढ़ती जाएगी तो आपको खुद से समझ में आएगा कि मुझे मेरे जो इमोशंस हैं वो अपने आप आपको समझ में आएंगे कि मुझे नहीं बोलने, मुझे कंट्रोल करना है, मैं ज़्यादा एक्साइटेड हो रही हूँ, वो आपको समझ में आने लगेगा। लेकिन पहली सीढ़ी तो आपको चढ़नी पड़ेगी ध्यान की, और उसके बाद आपको मौन करना। रेगुलर आप एक एक घंटे का मौन व्रत करिए। आप लग रहा है ना ज़्यादा बोलते हैं तो आपको मौन करना है, साइलेंस में रहना है। जैसे आप सुबह आठ से नौ में, आठ से नौ ना तो आप उस टाइम फ़ोन उठाइए, फ़ोन कॉल लीजिए, ना हस्बैंड से बोलिए, ना फैमिली मेम्बर से बोलिए। आप पहले इंस्ट्रक्शंस दे दीजिए कि मैं अभी मौन में हूँ, मैं अभी बात नहीं करूँगी। और उस समय आपको कोई भी बात करनी भी पड़ जाए तो आप लिख के मैसेज के द्वारा उनको दीजिए। पहले अपनी इस जीवा को बाहरी रूप से शांत करने का प्रयास कीजिए और ध्यान कीजिए। आगे की चीज़ें आपको खुद से समझ में आएंगी।
जी, तो प्रिया जी, जैसा कि मैम ने कहा है कि ध्यान करें, क्योंकि ध्यान ही आपकी सभी समस्याओं का समाधान है। जितना आप ध्यान करेंगी उतनी ही ज़्यादा आपकी समस्याएं दूर होंगी। बहुत बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। जी तो मैम, अगला प्रश्न हम ले लेते हैं। मैम, इनका प्रश्न है कि क्या सिर्फ सोचने से कर्म बन जाते हैं या फिर सोच जब क्रियान्वित होगी तभी कर्म बनेंगे?
थॉट, स्पीच, एक्शन, हम तीन चीज मानते हैं कि सोचना, बोलना और क्रिया करना। ये तीनों चीजें हमारे कर्म बनाते हैं। यानी आपने सिर्फ सोचा तो ऐसा नहीं है सोचने से आपका कर्म नहीं बना। जब आप सोच रही हैं तो आप क्रिएशन कर रहे हैं। क्रिएशन कैसे होगी? आपने आज ये सोचा कि मैं ये करूंगी या मैं वो करूंगा या मेरा आज काम होगा या नहीं होगा, आपने उसमें नेगेटिविटी भी बहुत ज़्यादा सोच ली, या आप हो सकते हैं हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव हो या सेवेंटी परसेंट नेगेटिव हो, इस तरह से आपकी सोच के ऊपर डिपेंड करते हैं। सोचा, सोचने के बाद आपने उस पर एक्शन तो बाद में लेंगे, पहले आप क्या करेंगे स्पीच के द्वारा। कई बार हमारा किसी से कोई झगड़ा हो जाता है, कुछ हो जाता है, तो आप सोच में उधेड़बुन में रहते हैं, फिर उसे स्पीच के द्वारा सामने वाले को देते हैं, फिर वो तीसरा रिएक्शन करता है, उस पर एक्शन करता है। आपने एक्शन करा तो उसने रिएक्शन दिया। तो ये तीनों चीजें ही अलग अलग रूप में भी और सम्मिलित रूप में भी कर्म बनाती हैं। तो ये आपको देखना है कि आपकी सोच किस तरह की है। आपको सबसे पहले अपनी सोच को पॉजिटिव और मिरेकुलस बनाना है। हंड्रेड परसेंट ये काम मुझे पॉजिटिव चाहिए तो पॉजिटिव सोचना कि मैं आज समय पर पहुंच गई, समय पे पहुंचूंगी या नहीं, ऐसा नहीं, मैं समय पे पहुंच गई या मैं समय से पहले पहुंच गई, जबकि आप लेट हो लेकिन आपने ऐसे मिरेकुलस थॉट क्रिएट करा कि मैं समय से पहले पहुंच गई। इस तरह की जब आप थॉट क्रिएट करेंगे तो उसका एक्शन और रिएक्शन और स्पीच सब तरह की पॉजिटिव होगी और वो कर्म आपके गुड कर्मा के उसमें अकाउंट में ही जाएंगे।
जी मैम, जैसे आपने कहा कि हमें ऐसे थॉट्स क्रिएट करने हैं, तो ऐसे थॉट्स क्रिएट करते वक्त हाँ, क्या अफर्मेशन भी बहुत ज़रूरी है?
हाँ, अफर्मेशंस डिपेंड करता है कि आप किसके लिए ले रहे हैं। आप कई बार फैमिली मेम्बर्स के लिए भी लेते हैं कि आपके घर में कोई बीमार है या आपको लगता है कि मेरे घर का एटमॉस्फेयर या कोई आपके घर में लगता है कि कोई शाकाहारी नहीं है या कोई ध्यान ही नहीं है, तो इस तरह की आप अफर्मेशंस डाल सकते हैं, क्योंकि अफर्मेशंस हमेशा पॉजिटिव होती हैं और उनका रिजल्ट भी पॉजिटिव ही आता है। तो अफर्मेशंस हम साथ साथ दे सकते हैं, कभी भी किसी भी टाइम दे सकते हैं।
जी मैम, बहुत ही अच्छे से आपने डिस्क्राइब किया। इसके बाद अगला प्रश्न हम ले लेते हैं। मैम, इनका प्रश्न है कि शारीरिक बीमारी के लिए ध्यान में कुछ अफर्मेशन देने होते हैं क्या, तभी बीमारी ठीक होती है या सिर्फ ध्यान से ही बीमारी ठीक होती है? तो मैंने भी आपसे यही प्रश्न किया था अफर्मेशन का, पर इनका प्रश्न बीमारी से संबंधित है।
देखिए, बीमारी के लिए आप अगर ध्यान ही नहीं है तो सबसे पहले आप अफर्मेशंस ले सकते हैं। अगर आप ध्यानी बन गए तो वो सोने पे सुहागा, क्योंकि जब आप ध्यान करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा गहन ध्यान आपके पूरी नाड़ी मंडल की शुद्धि करने लगता है, आपकी बॉडी की क्लींजिंग होती है और आपकी पूरी बॉडी में जब एनर्जी फ्लो होता है तो आपकी नाड़ी मंडल की शुद्धि होती है। और छोटी मोटी समस्याएं तो हमारे गहन ध्यान से अपने आप ही स्वतः ही ठीक हो जाती हैं, जैसे पैरों का दर्द हो गया, कमर का दर्द ठीक हो गया, हाथ का पेन, पेन जैसी समस्याएं, नोजिया वगैरह, इस तरह की जो ऊपरी तौर पे समस्याएं वो ठीक हो जाती हैं। और अफर्मेशंस आप देते हैं तो ये और भी अच्छा होता है कि आप ज़्यादातर क्या होता है, रोगी के लिए सब नेगेटिव वर्ड्स ज़्यादा बोलते हैं कि हमारे घर में वो बीमार, वो व्यक्ति बहुत बीमार है, उसको ये प्रॉब्लम हो रही है। आप अफर्मेशन क्या बोलेंगे, आप तो इतने नेगेटिव वर्ड्स उस पर्सन के लिए बोल रहे हैं। आप इसके अपोजिट बोल सकते हैं। हर किसी का फ़ोन कॉल आ रहा है, उसे ये बोलिए नहीं वो बहुत स्वस्थ है, तो आपने उसे क्या दिया, पॉजिटिव वर्ड्स दिए, पॉजिटिव अफर्मेशन दी, तो उसकी वाइब्रेशंस चेंज होंगी और वो व्यक्ति धीरे धीरे अपने आप ठीक होने लगता है। मतलब ये मेरा खुद का अनुभव है कि आप कितनी भी नेगेटिव चीज़ें हो रही हैं या बीमारी हो रही है, कुछ भी हो रहा है, घर के एटमॉस्फेयर में अगर आप पॉजिटिव बोलते हो तो उसका रिजल्ट आपको मिलता है।
मतलब हम उस सिचुएशन के प्रति अगर अपने नज़रिए को बदल लेंगे तो वो चीज़ ऑटोमेटिकली ठीक।
हाँ हाँ, चेंज होने लगती है।
जी मैम, इसी के साथ दर्शक जुड़ चुके हैं, आइए उनका प्रश्न जान लेते हैं। हेलो
हेलो।
जी नमस्कार, नाम बताएं अपना।
मैम मेरा नाम रवि कुमार है। आ, मैं यू यूपी में बिजनौर ज़िले से हम बोल रहा हूँ मैं।
जी रवि जी। जी क्या सवाल है आपका?
मैम सवाल तो बहुत सारे हैं मेरे, लेकिन आ, जैसे रहते हैं मेरे अध्यात्म से संबंधित भी, मतलब मुझे अध्यात्म से जुड़ना, मुझे कोई आइडिया है नहीं अध्यात्म के बारे में, क्या है, कैसे जुड़ना है, खुद अध्यात्म कितनी हेल्प कर सकता है खुद के बारे में जानने के इसमें, मैं कौन हूँ या फिर संसार क्यों है, ये सब इस तरीके के सवाल मेरे मन में रहते हैं।
जी।
तो मतलब ये सारे क्या कुछ मतलब इसका एक सिंगल आंसर मुझे मिल सकता है, या फिर मैं ये समझ सकता हूँ कि अध्यात्म से जुड़ जाऊँ या pmc से जुड़ने के बाद, पढ़ने के बाद, जानने के बाद, गुरुज को फॉलो करने के बाद क्या मेरे ये सवाल मतलब क्वेस्ट जो है मेरी ख़त्म हो सकती है या फिर इनके आंसर मिल सकते हैं?
जी जी
जी रवि जी, सबसे पहले तो आपको ध्यान के साथ जुड़ना होगा। ध्यान, जैसे आपने अभी कहा कि आपके इतने सारे प्रश्न हैं कि मैं कौन हूँ, मैं क्या हूँ, आप सब जानना चाहते हैं, तो सबसे पहले तो आपको ध्यान के साथ ही जुड़ना होगा। सीधा साधारण anapanasati ध्यान, अगर आप देखें तो अपनी सांसों पर जो साधारण गति से आप श्वास ले रहे हैं उनको ऑब्जर्व करना। आंखें बंद करते हैं, हाथों को क्रॉस करते हैं, पैरों को क्रॉस करते हैं और अपनी आती जाती साधारण गति से आती जाती श्वास पे अवलोकन करते हैं, उसको ऑब्जर्व करते हैं कि हम कैसे श्वास ले रहे हैं और कैसे छोड़ रहे हैं। और इसके ज़्यादा डिटेल वीडियोस, ऑडियोज़ आपको pmc hindi पर भी मिल जाएंगी। उससे जब आप ध्यान ज़्यादा करेंगे, बहुत ज़्यादा ध्यान, धीरे धीरे अपना समय बढ़ाएंगे, तो जो आपके इतने सारे प्रश्नों की कुंजी है ना, वो आपको उसका आंसर एक ही उसमें लाइन में मिलना शुरू हो जाएगा। क्योंकि आप अपने प्रति जब जागरूक होंगे तो आपको समझ में आने लगेगा कि मैं कौन हूँ, मैं क्या करने आया हूँ, मेरा मकसद क्या है, मेरा सोल प्लान क्या है, मुझे कैसे बोलना है, मेरे को किस तरह से अपनी लाइफ को आगे चलाना है। इन सब के प्रश्नों के उत्तर आपको आपके ध्यान के द्वारा ही मिलेंगे। तो इन सब के एक ही कुंजी है ध्यान, और ध्यान के बाद आपके सारे प्रश्नों के उत्तर आपको मिल जाएंगे।
जी तो रवि जी, जैसा कि मैम ने कहा कि आपके सभी प्रश्नों की कुंजी है ध्यान, तो आप ध्यान करें, जितना ज़्यादा आप ध्यान करेंगे आपको जल्द ही आपके प्रश्नों के उत्तर भी मिल जाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। जी तो मैम अपना अगला प्रश्न हम ले लेते हैं। मैम इनका प्रश्न है कि अगर हम यूनिवर्स से कुछ भी ना मांगे तो क्या हमें जिसकी ज़रूरत हो और जो हमारे लिए अच्छा हो तो क्या यूनिवर्स उसे बिना मांगे वो दे देगी?
वैसे देखिए, अगर हम कहते हैं कि बिन मांगे मोती मिले, मांगे मिले ना भीख, तो यूनिवर्स का भी वही है। लेकिन हम जब स्टार्टिंग में कहीं भी जाते हैं, किसी मंदिर में जाएं, जब हम बिल्कुल अज्ञानी होते हैं तो हम हर चीज़ मांगते हैं। एक छोटे बच्चे का एग्जाम्पल लीजिए, वो जब छोटा होता है तो हर बच्चा अपनी माँ से या अपने पेरेंट्स से हर एक चीज़ मांगते हैं, मुझे ये दे दो, मुझे ये दे दो, मुझे ये दे दो। थोड़े दिन में उसको जब समझ में आने लगती है तो वो क्या करता है कि आ, उसे जब समझ में आने लगती है तो उसको लगता है कि मैं जो अब मुझे मांगू नहीं, जो मेरे और भाई बहनों के लिए ज़रूरी है, पापा मम्मी अपने आप मुझे वो लाकर दे देंगे। तीसरी अवस्था में या मैं उतना ही मांगू जो हम सब भाई बहनों के लिए ज़रूरी है। दूसरी अवस्था में वो सबकी भलाई के लिए सोचता है। तीसरी अवस्था में उसे लगता है कि अब मुझे मांगने की आवश्यकता नहीं है, पापा मम्मी को जो चाहिएगा वो अपने आप हमें लाकर दे देंगे हमारी ज़रूरत के अनुसार। तो यूनिवर्स भी ऐसा ही है दोस्तों। स्टार्टिंग में जब आप नए नए ध्यानी बनते हैं तो आप हम चालीस दिन का चलिया लेकर या कोई भी संकल्प लेकर ध्यान शुरू करते हैं। दूसरी अवस्था जब हमें थोड़ा गहन ध्यान में जाते हैं, हमें थोड़ा ज्ञान होने लगता है, तो अब हमें लगता है कि हमें जो भी मांगना है या कुछ भी करना है तो हम एक समाज की, एक सोसाइटी की भलाई को ध्यान में रखते हुए कोई भी काम या यूनिवर्स के साथ संकल्प करें। तीसरी अवस्था में आपको अब लगता है कि अब हम और ध्यानी हो गए, हमने और सर्विस प्रचार शुरू कर दिया, हमारे को और समझ आ गई, हमारी समझदारी बढ़ गई, सब कुछ हो गया, तो आपको लगता है अब हमें कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है, यूनिवर्स जो देगा वो अपने आप जो हमारी ज़रूरत है उसके अनुसार देगा। तो ये डिपेंड करता है कि आप किस अवस्था में है ध्यान की, कौन सी सीमा पर है।
जी, तो यानी कि ध्यान की अवस्था पर निर्भर करता है।
हाँ,
जी मैम, हमारा अगला प्रश्न है कि जो मेरे अंदर विचार चलते हैं उसके जवाब मुझे तुरंत मोबाइल में या अपने आसपास मिल जाते हैं, क्या ये भी ध्यान का अनुभव है? ऐसा कैसे हो जाता है?
ये बिल्कुल ध्यान का ही अनुभव होता है, क्योंकि जब आप ध्यान, जैसे आज हमारी ध्यान पे ही चर्चा बहुत ज़्यादा चल रही है, तो जब आप ध्यान करते हैं तो आपको बहुत तरह तरह के अनुभव होने लगते हैं। आपकी ड्रीम, कई बार आपको ड्रीम्स पावर्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं, आपकी ड्रीम के अनुसार आपको गाइडेंस मिलने लग जाती है। कई बार ऐसा होता है कि आपको आपके आसपास के कोइंसिडेंसेस आपको मिलने लग जाते हैं, कई बार आपकी इंट्यूशन पावर बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो आपको किसी ना किसी रूप में जब आप बहुत ध्यानी और ज्ञानी होने लगते हैं तो आपकी थर्ड आई एक्टिव होने लगती है, और वो थर्ड आई एक्टिव जब होती है तो वो आपको किसी भी रूप में आपके प्रश्नों के उत्तर आपको मिलने लग जाते हैं। तो ये ध्यान का ही फल है जो आपको मिल रहा है।
जी मैम, अन्य दर्शक हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आइए उनका प्रश्न जान लेते हैं। हेलो।
हेलो।
जी नमस्कार, नाम बताएं अपना।
मैडम रहीम अहमद बात कर रहा हूँ गुड़गांव से।
जी रहीम जी, क्या प्रश्न है आपका?
मैडम क्वेश्चन है कि जब हम meditation करते हैं तो meditation करते हुए हमारा सूक्ष्म शरीर बाई चांस अगर बाहर निकल गया,
जी। जी।
बाहर निकल गया, बाहर निकल गया तो फिर वो वापस अपने आप ही आता है, मतलब उसको वापस लाने के लिए कुछ करना पड़ता है?
जी।
जी रहीम जी, जब आपका सूक्ष्म शरीर अगर बाहर आ जाता है, एस्ट्रल बॉडी जिसे हम बोलते हैं, और वो बाहर आ गई ध्यान के द्वारा, तो वो अपने आप ही अंदर आ जाती, बाहर बॉडी के अंदर आ जाती है, क्योंकि वो एक सिल्वर कोड के द्वारा जुड़ी रहती है जो हमारी नाभि के साथ। आप रात को जब हम सोते हैं तो हमें ड्रीम्स आते हैं, वो ड्रीम्स में हमारी बॉडी ही जाती है, एस्ट्रल बॉडी जो ट्रेवल करती है पूरा का पूरा, और जब वो ट्रेवल करती है तो एक सिल्वर कोड के द्वारा वो कनेक्ट रहती है। ऐसा नहीं होता कि वो बिल्कुल ही ऐसे है कि आप वो निकल गई, वो सिल्वर कोड होती है हमारी एक बिल्कुल ट्रांसपेरेंट, जो नज़र नहीं आती, इनविजिबल होती है। तो जैसे आपकी बॉडी में कोई भी हरकत होती है वो तुरंत आपकी बॉडी में आ जाती है। तो ऐसे ही है जब आप ध्यान में होते हैं, गहन ध्यान में होते हैं, आपकी बॉडी अगर सूक्ष्म शरीर बाहर आया तो जैसे ही आप अपना लास्ट मोमेंट या जब भी meditation ओवर करेंगे, जब आपकी चेतना वापस आएगी तो वो बॉडी अपने आप ही आपकी बॉडी में वापस आ जाएगी।
जी, तो रहीम जी आशा करते हैं कि आपको आपके प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। हम इसी के साथ अन्य दर्शक जुड़ चुके हैं, आइए जान लेते हैं उनका प्रश्न। हेलो।
हेलो।
जी नमस्कार, नाम बताएं अपना।
नमस्कार मैम, मैं निकिता बात कर रही हूँ इंदौर से।
जी निकिता जी, क्या प्रश्न है आपका?
मैम, मुझे जैसा कि ध्यान करते हुए कहा जाता था कि आपको सारे प्रश्नों के जवाब आपके ध्यान में मिलेंगे, तो जैसे नए नए हम लोग होते हैं तो विजन्स आते हैं, पता है ध्यान में ही आपको ध्यान ही करना है, लेकिन थोड़े से कंफ्यूज हो जाते हैं जब विजन आते हैं तो क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। तो कभी-कभी आया कि जैसे मैं ध्यान कर रही हूँ कोई सॉफ्ट सा म्यूजिक लगा के, फ्लूइड म्यूजिक या वाटरफॉल, तो ऐसा लगता है जैसे आग मेरे अंदर से निकल रही है, मुझे कुछ नहीं हो रहा है। कभी फील विजन आता है न्यू बॉर्न बेबी का आता है, आज ऐसा अजीब सा आया कि टॉयलेट दिखाई दिया, तो समझ नहीं पाते ये इतने अलग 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 अलग, तो इसका क्या हम आ, समझ सकते हैं इन सबको?
जी।
जी निकिता जी, अगर इस तरह के आपके अनुभव आ रहे हैं तो आप अपने आसपास जो भी सीनियर मास्टर्स हैं उनसे कंसल्ट कर सकते हैं, उनको पूछ सकते हैं कि मुझे इस तरह के अनुभव आ रहे हैं तो उनका क्या अर्थ है, क्योंकि हर एक जो भी अनुभव होता है उसका अर्थ तो होता ही है। जैसे कि अभी, अभी आपने कहा आपको टॉयलेट नज़र आ रहा है या कुछ भी टॉयलेट बार बार ऐसा कुछ आ रहा है, तो वो जैसे हम अपने क्रोध वगैरह को देख सकते हैं, हमारा क्रोध है, हमारी डिज़ायर है, है ना। ये इस तरह की जो, जो हमारे अंदर पेशेंस होते हैं ना, काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर, यानी हमारा अहंकार, हमारी ईर्ष्या, हमारी अटैचमेंट, हमारी ग्रीडीनेस, हमारा एंगर, हमारी डिज़ायर, तो इस तरह की चीज़ों को, छयों को आप कहाँ ऊपर नीचे कर रहे हैं, तो उस तरह से आप अपने आप को देख सकते हैं। बॉर्न बेबी दिखाई दे रहे हैं, तो यानी कि आपने, आप जिस अवस्था में है अब आपको अपने और नए स्पिरिचुअल चिल्ड्रन बनाने हैं। छोटे बच्चे दिखाई देना यानी कि आप जो आपके बच्चे, मतलब आपके फिजिकल बच्चे तो हैं ही या हैं या नहीं है, लेकिन अब आपको स्पिरिचुअल बच्चों को एक तरह से उनकी मदर बनना है, उनको ध्यान सिखाना है, ज्ञान देना है। आपने ए सीखा, जैसे पति सर ने हमेशा कहा है ए सीखा तो आप ए सिखाओ। आपने जितना भी ज्ञान ध्यान लिया वो आप दूसरे बच्चों को सिखाओ, दूसरे लोगों को सिखाओ, वो आपके स्पिरिचुअल चिल्ड्रन कहलाते हैं। तो आप अपने आसपास जो भी सीनियर मास्टर्स हैं उनसे ले सकते हैं इस तरह की, उनसे पूछ सकते हैं, और वैसे आपको आपके ध्यान में ही आपको उसकी गाइडेंस भी मिलनी शुरू हो जाती है। आप बुक्स वगैरह पढ़ते हैं तो उसमें अध्ययन स्वाध्याय में आपको उन सब के आंसर्स भी कई बार आपके क्लू मिलने शुरू हो जाते हैं। आपको पता चल जाता है कि मैं जो मेरे को विजन्स आ रहे हैं या मुझे जो भी अनुभव हो रहे हैं उनका आंसर क्या है, किस तरह से, किस तरह से मुझे आगे बढ़ना है।
जी, तो निकिता जी, जो भी आपकी समस्या है उसका समाधान ध्यान में ही है। आप जितना बेहतर ध्यान करेंगे आपके प्रश्नों के उत्तर आपको मिलते जाएंगे। साथ ही साथ जैसा कि मैम ने कहा कि आप स्वाध्याय भी करें, स्वाध्याय के माध्यम से भी जो भी आपके प्रश्न हैं जल्द ही आपको उनके उत्तर मिल जाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। इसी के साथ अन्य दर्शक हमारे साथ बने हुए हैं, आइए जान लेते हैं उनका प्रश्न। हेलो
हाँ जी सर,
जी, नमस्कार, नाम बताएं अपना।
मैं बनवारी लाल भारद्वाज, होशंगाबाद, मध्य प्रदेश।
जी बनवारी लाल जी, क्या प्रश्न है आपका?
मेरे को ये मतलब दस बारह पंद्रह साल से शुगर है और डेढ़ सौ के आसपास मतलब खाने के पहले रहती है, मतलब खाली पेट, और ढाई सौ से ऊपर ये रहती है खाना खाने के बाद।
बनवारी लाल जी, आपकी जी जी आपकी आवाज़ हमें ठीक से नहीं आ पा रही है।
तो ये कम नहीं हो रही है थोड़ी।
हम आपसे अनुरोध करेंगे कि आप नेटवर्क एरिया में आकर हमसे बात करें ताकि हम आपके प्रश्न को ठीक से सुन पाएँ। आप एक बार अपने प्रश्न को दोहराएं प्लीज़।
और मेरे को मतलब चौदह पंद्रह साल से शुगर है।
जी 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 सर।
हेलो, आवाज आ रही है?
जी सर बोलिए।
चौदह पंद्रह साल से शुगर है और मतलब खाना खाने के बाद ढाई सौ से ऊपर रहती है और खा, मतलब खाली पेट जो है डेढ़ सौ से डेढ़ सौ के आसपास रहती है।
जी, तो सर ध्यान करते हैं आप?
नहीं, ध्यान तो नहीं, थोड़ा योग योग ज़रूर करता हूँ।
जी जी।
तो सर सबसे पहले आपको ध्यान करना होगा, क्योंकि ध्यान ही ज्ञान और सेवा, ये तीनों जब आप करेंगे तो आपकी शुगर का लेवल जो है वो धीरे धीरे कम होगा। क्योंकि शुगर या डायबिटीज़ जो होती है वो किस कारण से होती है, कहीं ना कहीं आपके रिश्ते में मिठास की कमी होती है, या आप कहें कि आपका कोई, आप देखिएगा आपके किसी भी रिश्ते में कहीं ना कहीं आपको ऐसा लगता है कि वो रिश्ता शायद उसमें आप परिपूर्ण नहीं है, कहीं ना कहीं इनसिक्योरिटी आपको कहीं ना कहीं नज़र आएगी कोई ना कोई रिश्ते में। आप अपने आप को बैठ के थोड़ा स्कैन कीजिए, अपने आप को थोड़ा ऑब्जर्व कीजिए कि मेरे कौन सा रिश्ते में कहीं ना कहीं गांठ है या कहीं ना कहीं कमी है, तो इस वजह से डायबिटीज़ होती है। लेकिन इन सबको समझने के लिए आपको सबसे पहले ध्यान ही करना पड़ेगा। Anapanasati ध्यान जो अभी हमने पहले भी विधि बताई है और आपको PMC Hindi चैनल पर भी उसकी विधि मिल जाएगी, आप पहले वो कीजिए और उसके साथ साथ स्वाध्याय कीजिए। जब आप ये करेंगे तो आपको थोड़ा समझ में आने लगेगा। फिर आप बताइएगा हमें अगली बार दो, एक दिन, एक डेढ़ महीने बाद कि आपके जीवन में कितना बदलाव या कैसा चल रहा है, फिर हम आपको अच्छे से समझा पाएंगे।
जी, तो बनवारी लाल जी, यदि आप अपनी समस्या को दूर करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको ध्यान से जुड़ना होगा, क्योंकि ध्यान ही आपकी समस्या को दूर कर सकता है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। इसी के साथ अन्य दर्शक हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आइए जान लेते हैं उनका प्रश्न। Hello.
Hello, good evening ma'am.
जी, गुड इवनिंग, नाम बताएं अपना।
मैं आशी बोल रही हूँ दिल्ली से।
जी आशीष जी, क्या प्रश्न है आपका?
मैम मेरे दो सवाल हैं।
जी।
एक्चुअली मैंने अभी बीस दिन से मैंने meditation स्टार्ट किया है
जी।
और मैं दिन में ऑलमोस्ट तीन घंटे meditation कर रही हूँ।
जी।
और मैम एक्चुअली मेरा फर्स्ट क्वेश्चन ये है कि जब मैं मेडिटेट करती हूँ तो इतने ज़्यादा थॉट्स आते हैं, इतने ज़्यादा थॉट्स आते हैं, मतलब कभी कभी मुझे लगता है कि हाँ ठीक है मैं मेडिटेट कर पा रही हूँ, और कभी कभी मुझे कंफ्यूजन रहता है कि मैं ठीक से कर भी पा रही हूँ या नहीं कर पा रही हूँ। मुझे हर थॉट को देखना पड़ता है क्योंकि बहुत जल्दी डिस्ट्रैक्शन हो जाता है।
जी।
और सेकंड,
जी आशी, पहले मैं आपका फर्स्ट प्रश्न का उत्तर दे देती हूँ। आशी जी, आप जैसे आपने पूछा अभी कि आ, आपको बहुत ज़्यादा थॉट्स आ रहे हैं और तीन घंटे आप ध्यान कर रही हैं, तो आपने देखा है कि जब हम सफाई करते हैं, मैं आपको एक एग्जांपल देके समझाती हूँ। आप दिवाली की सफाई करते हैं अपने घर की, तो आपका घर कैसा हो जाता है? एक बार सब बिखर जाता है ना, सब सामान इधर से उधर तहस नहस हो जाता है। फिर आप उसमें से धीरे धीरे छांटना शुरू करते हैं, फिर उसे दोबारा से लगाते हैं, इस तरह से फिर आपका स्टेबल होता है, एक बार सब बिखर जाता है। तो ऐसे ही जब आप कोई अच्छा काम, आपके मन में एक दिन में साठ से सत्तर हजार विचार आते हैं और आप अब उनको ध्यान की गोली दे रहे हैं तो वो तो इधर उधर भागेंगे ही, वो तो बेचारे एकदम अस्त व्यस्त हो जाएंगे, तो वो भागेंगे, उनको भागने दे। वो बेसिकली आपके अंदर से निकल रहे हैं, एक एक करके वो निकलते जा रहे हैं। आप बार बार अवेयर होके श्वास पर आते रहिए। ये मत सोचिए कि अगर विचार आ रहे हैं तो आपका ध्यान हो रहा है, नहीं हो रहा। आपका ध्यान हो रहा है। ध्यान में बैठना ही बहुत बड़ी एक साधना है कि आप बैठ रहे हैं, यही बहुत बड़ी बात है। तो वो विचार धीरे धीरे अपने आप कम होते चले जाएंगे। तो इस बात की शंका तो हटाई दीजिए कि आप ध्यान करें नहीं करें, और वो विचार धीरे धीरे शांत हो जाएंगे। जैसे मैंने आपको बताया कि एक सफाई की तरह है, वो धीरे धीरे कम होंगे।
जी, तो आशीष जी, मैम ने आपके पहले प्रश्न का उत्तर दे दिया है, क्या हम आपका दूसरा प्रश्न जान सकते हैं?
हाँ जी मैम, एक्चुअली मेरा सेकंड क्वेश्चन ये है कि मैम एक्चुअली मैंने जो मेडिटेट meditation स्टार्ट किया था तो वो मैंने हेल्थ इश्यूज़ के रिगार्डिंग किया था। तो जैसे मैं मेडिटेट करती हूँ तो मेरा जब से स्टार्ट किया है इतना ज़्यादा मेरा पेन बढ़ गया है, बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया है। तो मुझे ये थोड़ा सा रहता है कि मैं ठीक से कर रही हूँ या नहीं कर रही हूँ, पेन बढ़ता ही जा रहा है, तो मुझे ये समझ नहीं आ रहा।
ओके आशीष जी, आप ध्यान कैसे करते हैं? अपने हाथों को क्रॉस करके, पैरों को क्रॉस करके, आंखें बंद करके, अपनी आते जाते श्वास पर ही ऑब्जर्व करते हैं ना, तो वही एक विधि है।
हाँ जी मैम।
क्या होता है जब आप ऐसा ध्यान करते हैं तो एनर्जी फ्लो जब आपकी बॉडी में होता है तो एक एक नाड़ी जो होती है आपकी, उसकी शुद्धि होने लगती है। अभी वो प्रोसेस नहीं शुरू हुआ क्योंकि आपकी शुद्धि हो, क्योंकि अभी आपके विचार बहुत ज़्यादा हैं। जब वो विचार कम होंगे तो आपकी नाड़ी मंडल की शुद्धि शुरू हो जाएगी। लेकिन जहाँ हमें समस्या होती है बॉडी के पार्ट में किसी भी, वहाँ एनर्जी जाती है और वो उसको हील करती है। जब वो हील करने लगती है तो वो पेन कई बार बढ़ भी जाता है, क्योंकि वो जड़ से कहते हैं ना, जैसे आप होम्योपैथिक मेडिसिन लेते हैं तो एक बार वो पेन को बढ़ा देती है, या आयुर्वेद भी बढ़ा देती है, एलोपैथी दबाती है, ये दोनों पैथी उसको निकालती है, ऐसा पैथी में माना जाता है। तो वो ध्यान भी यही करता है, जब ये ऊर्जा आपकी उस पार्ट पे जा रही है जहाँ पेन है तो वो बढ़ा सकता है। तो आप बिल्कुल परेशान ना हो, बिल्कुल रेस्टलेस ना हो, धीरे धीरे आप ध्यान जारी रखेंगे तो ये धीरे धीरे अपने आप कम होता चला जाएगा। और अब आप इसके साथ साथ स्वाध्याय भी कीजिए, कोई भी अच्छी सी बुक पढ़ सकते हैं, स्पिरिचुअल टैब, वो सॉरी, आप pmc hindi पे बहुत सारे हमारे स्वाध्याय आए हुए हैं, उसमें आप कोई भी देख सकते हैं, जो आपको समझ में आए उसका आप ज्ञान ले सकते हैं। तो धीरे धीरे शांत हो जाएगा सब।
जी, तो आशीष जी, मैम ने आपके दोनों प्रश्नों के उत्तर दिए हैं, तो आशा करते हैं कि आपको आपकी समस्या का समाधान मिल गया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। मैम, हमारा अगला प्रश्न है, इन्होंने प्रश्न किया है कि हमें अपने नौकरों को कुछ गलत करने पर गुस्सा नहीं करना, लेकिन प्यार से बोलने पर भी वो सही से काम नहीं करते, तो ऐसे में हम क्या करें?
जैसे मैंने पहले प्रश्न का आपका उत्तर दिया था कि लाइक अट्रैक्ट्स लाइक, कि हम अपने जो भी हमारे सर्वेंट हैं या मेड हैं, जब हम बॉडी और माइंड पे काम करते हैं, बॉडी माइंड क्या होता है हमारा, जो ये बॉडी है और माइंड, इसके अनुसार ही चलते हैं ना। माइंड को हम कहते हैं कि हमारा मंकी माइंड है, इधर उधर भागता रहता है। माइंड बॉडी को कमांड दे रहा है तो बॉडी वो काम कर रही है, यानी कि आप अभी समभाव में नहीं है। हम अभी ये नहीं मानते कि जो ऊर्जा मेरे अंदर है वही ऊर्जा सामने वाले के अंदर है। हम ये नहीं मानते कि अहम ब्रह्मास्मि त्वमसि, मैं भी भगवान हूँ आप भी भगवान हैं। हम ये नहीं मानते कि हम यूनिवर्सल लव में नहीं आए अभी तक। जब हम सार्वभौमिक प्रेम में आ जाते हैं कि यूनिवर्सल लव, जो प्यार हम जैसे अपने बच्चे के साथ करते हैं वैसा ही प्यार हम सबके साथ जब करने लग जाते हैं, तो जब ऐसी भावना हमारे अंदर आ जाती है तो आप अपने किसी भी सर्वेंट को, किसी भी मेड को कुछ भी समझाएंगे, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है कि उनको ये बात समझ में आएगी, वो उसके अनुसार कार्य करेंगे। अगर आपको फिर भी लगता है कि वो नहीं करे तो it means irritation कहीं ना कहीं आपके अंदर आ रही है, आप इरिटेट हो रही हैं। तो आपको अपना पेशेंस लेवल को बढ़ाना है, आपको उनको एक्सेप्टेंस मोड में आना है कि हाँ, और एक्सपेक्टेशंस को कम करना है कि आप उनसे ज़्यादा एक्सपेक्ट कर रहे हैं जितना वो नहीं कर सकते, या और अपने पेशेंस को बढ़ाना है कि हाँ अभी मैं और धैर्य से काम करूं, ये धीरे धीरे सीख जाएंगे। आप ऐसा करके देखिए तो टू थ्री टाइम्स में आपको पता, पता चल जाएगा कि वो आपको फॉलो कर रहे हैं, आपके इंस्ट्रक्शंस को मान रहे हैं और आपके अनुसार ही काम कर रहे हैं, बल्कि उससे ज़्यादा बेहतर काम कर रहे हैं।
जी, यानी कि दूसरे को ठीक करने से पहले हमें स्वयं पर कार्य करना होगा। जी
ध्यान तो हमें यही सिखाता है कि पहले अपने ऊपर काम करो, फिर दूसरों के ऊपर काम करेंगे हम।
जी, मैम इसी के साथ अन्य दर्शक जुड़ चुके हैं, आइए उनका प्रश्न जान लेते हैं। हेलो।
हाँ जी, नमस्कार जी।
जी नमस्कार, नाम बताएं अपना।
हमारा नाम जनक रानी है मैडम,
जी, कहाँ से बात कर रही हैं?
लुधियाना से।
जी, क्या प्रश्न है आपका?
लेकिन ये मन बहुत परेशान रहता है हमारा, टेंशन में रहते हैं ज़्यादा हम।
जी, तो ध्यान करते हैं आप?
ना ध्यान तो हमें पता नहीं, ना उसके बारे में कुछ हमें नॉलेज है।
जी,
तो मैम सबसे पहले तो मैं आपसे यही कहूँगी कि आपको ध्यान ही करना पड़ेगा। ध्यान के बिना आपका ये जो मन इतना अशांत रहता है, आप परेशान रहती हैं, वो शांत नहीं होगा। विचारों को कम करने के लिए ध्यान ही सबसे बड़ा साधन है और उसके लिए आप pmc hindi देख सकते हैं। pmc hindi को आप यूट्यूब पे जब भी अभी इस पे प्रश्न पूछ रहे हैं, इसी पे आप देख सकते हैं कि आपको pmc पे कैसे ध्यान किया जाए, ध्यान के किस तरह से वीडियोस आपको मिल जाएंगे। आप उससे पहले समझिए और रेगुलर कीजिए, फिर आप देखिए। आप कम से कम 40 दिन करिए एक घंटे का ध्यान वीडियोस देखकर pmc hindi पर, और उसके बाद अपने अंदर फर्क देखिए। फिर आप दोबारा आइए, फिर हमसे प्रश्न पूछिए तो आपको समझ में आएगा।
जी, तो जन कल्याणी जी, आशा करते हैं कि आपको आपके प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। जी, तो मैम अगला प्रश्न हम अपना ले लेते हैं। मैम, इनका प्रश्न है कि क्या यूनिवर्स और भगवान अलग अलग है? क्या भगवान ही यूनिवर्स को चलाने की शक्ति देते हैं?
<laughs> इसके पीछे तो नम्रता जी बहुत ज़्यादा व्यूज़ हैं। भगवान अगर हम देखें कि भगवान कहते हैं कि भगवान अलग है और यूनिवर्स अलग है, लेकिन आध्यात्मिकता में भगवान और यूनिवर्स लगभग एक ही हैं। भगवान ऊर्जा के रूप में है और यूनिवर्स एक ब्रह्मांड जो है वो सब जगह फैला हुआ है। हर पशु, पक्षी पक्षी, हर एक जाति जो हम पांच किंगडम्स कहते हैं हमारा, कि मिनरल किंगडम भी उसमें आ रहा है, plant kingdom, animal kingdom, human kingdom, divine kingdom, ये सारे किंगडम्स हमारे यूनिवर्स के अंदर आते हैं। और भगवान एक ऊर्जा के रूप में है। लेकिन पुराणों में हमने पढ़ा है कि भगवान ने ब्रह्मांड की रचना की है, तो रचना करने वाला और रचना रचना कर कौन है? वो भगवान है। और ब्रह्मांडीय ऊर्जा जो ब्रह्मांड है वो हमारी रचना है, तो वो दोनों एक ही हुए। लेकिन पुराणों से हमने जब ये सुना कि ये अलग अलग हैं और इनके द्वारा हमें ऊर्जा मिल रही है, तो भगवान को आज हम जो आध्यात्मिकता में नहीं आते वो मूर्ति पूजा के रूप में आते। हमने राम देखे, हमने कृष्ण देखे, अपने समय में तो वो भगवान नहीं थे, एक आम इंसान के रूप में उन्होंने दुख सुख सब कुछ लिया। अगर वो भगवान के रूप में उस टाइम मानते तो वो दुख और सुख क्यों लेते? उनको भी सब कुछ वो अपने कार्मिक जो उनको लेना था वो सब उन्होंने किया, उन्हें वो भोगना पड़ा और धीरे धीरे आज वो उस ऊर्जा के रूप में हमें भगवान की ऊर्जा के रूप में प्राप्त हुए। तो हमें ऊर्जा के रूप में उन्हें पाना है और इस ब्रह्मांड के अंदर अपनी उस ऊर्जा के साथ मिलकर अपनी ध्यान की यात्रा को आगे बढ़ाना है, जिससे इस ब्रह्मांड में पूरे में ऊर्जा, ध्यान की ऊर्जा आगे फैले।
जी, ध्यान की ऊर्जा फैले, स्वयं भी ध्यान करना है और साथ ही साथ दूसरों को भी इसके लिए प्रेरित करना है कि वो भी ध्यान सीखे और ध्यान के माध्यम से वो स्वयं पर कार्य करके स्वयं को ठीक कर सके, जो भी उनकी कमियां हैं वो ठीक हो सके।
यस जी बिल्कुल।
तो मैम अगला प्रश्न हम ले लेते हैं।
मैम, इनका प्रश्न है कि आ, क्या ध्यान करते समय चक्रों की कल्पना करनी चाहिए तभी उनका आभास होगा या कुछ भी नहीं करना?
इसके अंदर भी नम्रता जी बहुत सारी बातें हैं, जैसे कुछ लोग कराते हैं अलग अलग विधि से चक्रा meditation भी कराते हैं, लेकिन हमने क्या समझा, हम anapanasati ध्यान को फॉलो करते हैं। बहुत सिंपल तरीका जो आज आज हम उसी पे चर्चा ज़्यादा कर रहे हैं, हमारी वही तकनीक हम बार बार बता रहे हैं। तो उसको फॉलो करते हुए हमें चक्रों का ध्यान नहीं रखना चाहिए। आपको सिर्फ और सिर्फ अपनी आती जाती श्वास पर ध्यान रखना है। उस गुरु को जो आपके अंदर विराजमान है उसी पे फोकस करना है। आप किसी चक्रों पे ध्यान ना दीजिए। धीरे धीरे जब आप ध्यान करेंगे और ज्ञान लेंगे तो आप अवेयर हो जाएंगे, आपको समझ में आएगा कि मैं कहाँ गलत हूँ। क्योंकि अगर हम मूलाधार चक्रा को देखें तो वो सर्वाइवल कॉन्शियसनेस के लिए होता है, उसमें फियर होता है, हम फियर में रहते हैं। लेकिन हम जब ध्यान में आते हैं तो सबसे पहले हमारा फियर ही कम होता है। नाइन्टी परसेंट फियर आपका इसी से चला जाता है, ध्यान ज्ञान से। तो आपका मूलाधार चक्र अपने आप एक्टिव होने लग जाता है। तो उसके लिए आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं, सिर्फ anapanasati ध्यान सिंपल और सादा तरीके से करना
जी, तो मैम जैसे कि अभी आपने कहा कि ध्यान हमें करना चाहिए, लेकिन जब हम ध्यान की यात्रा पर निकलते हैं, नया नया जब हम ध्यान शुरू करते हैं, तो बहुत से लोग ये भूल जाते हैं कि उन्हें ध्यान किस लिए करना है, और वो जो पिरामिड मास्टर्स होते हैं, सीनियर पिरामिड मास्टर्स होते हैं, उनके एक्सपीरियंसेस से अपने आप को कंपेयर करने लगते हैं और वो चाहते हैं कि उनको स्टार्टिंग में ही वैसे ही एक्सपीरियंस मिल जाए।
है। देखिए, ये तो ऐसा हुआ कि आप जिसके संदर्भ में ध्यान कर रहे हैं तो ये उस वो मास्टर से कंसल्ट कर सकते हैं कि मेरे को इस तरह के अनुभव नहीं होते या नहीं होते, ये वो गाइडेंस दे सकते हैं उन्हें। लेकिन एक नया नया ध्यानी जो आता है वो सिंपल अपनी आते जाते श्वास पर ध्यान रखे और हमें कंपैरिजन नहीं करना होता। दोस्तों, ध्यान में अनुभव होना भी एक अनुभव है और ध्यान में अनुभव ना होना भी एक अनुभव होता है। सज्जन सांगत्य हमें इसलिए करना होता है कि हमें ये पता चले कि इस तरह के भी अनुभव हो सकते हैं, इस तरह के भी अनुभव होते हैं, क्योंकि वो बहुत समय से ध्यान कर रहे हैं और कई बार हमारी यात्रा पिछले जन्मों से भी होती है, हमें पता नहीं होता, हम पिछले जन्मों में ध्यानी होते हैं और इस जन्म में शुरू में ध्यानी नहीं होते तो हम बाद में एकदम कनेक्ट हो जाते हैं और हमारी सोल पहले से ही ध्यानी होती है तो वो बहुत जल्दी अनुभव लेने लग जाती है। तो आप अपने आप को कंपैरिजन कभी भी नहीं करना चाहिए हमें कि उनको ऐसा ध्यान का अनुभव हो रहा है और मुझे नहीं हो रहा। बस उनके अनुभव से हमें सीखना है कि कभी ऐसा अनुभव हमें हो तो उसके साथ हमें किस तरह से अपने आप को आगे बढ़ाना है। वो आपके ज्ञान के लिए, आपको आगे तुलना करने के लिए नहीं है। तो इस बात का ध्यान आपको जरूर दोस्तों रखना चाहिए कि हम कंपैरिजन में कभी नहीं जाएं।
जी, हम इसी के साथ दर्शक जुड़ चुके हैं, आइए उनका प्रश्न जान लेते हैं। हेलो जी, नमस्कार, नाम बताएं अपना।
हेलो हेलो। हाँ।
जी मैं अनुज बोल रहा हूँ दिल्ली से दिल्ली से बोल रहा हूँ मैं।
जी, कहाँ से बात कर रहे हैं अमित जी? जी, क्या प्रश्न है आपका?
तो मेरा प्रश्न ये है, जब हम अलग अलग धार्मिक स्थान पे जाते हैं घूमते, जब हम कभी गायत्री परिवार में जाते हैं तो गायत्री परिवार के लोग बोलते हैं कि आप गायत्री मंत्र का जाप करो, गायत्री मंत्र से ध्यान करो। जब हम कहीं पे किसी के फाउंडेशन पे जाते हैं जो शिवा को मानते हैं तो वो ओम नमः शिवाय का जाप करने के लिए बोलते हैं और उनसे ध्यान करने को बोलते हैं। तो उनमें और जो pssm का जो ध्यान है, सांसों के ऊपर केंद्रित करके जो ध्यान रखते हैं, तो इनमें क्या अंतर है?
जी।
देखिए सर, क्या होता है कि जो मंत्र उच्चारण है, मंत्र उच्चारण भौतिक जीवन में अगर हम आध्यात्मिकता में नहीं आते तो मंत्र उच्चारण ही बोला जाता है कि आप मंत्रोच्चारण करो, आप जाप करो, जाप से भगवान मिलेंगे। ये आपका प्रापंचिक जीवन का एक तरीका है भगवान को पाने का। लेकिन जब हम आध्यात्मिकता में आ जाते हैं तो हमें ये समझ में आती है कि ये जो जाप है या जो भी हम मंत्र बोल रहे हैं, उन मंत्रों से आपकी ऊर्जा बढ़ती है। आपके घर का या जहाँ भी मंत्रों का उच्चारण हो रहा है वहाँ पर वो वाइब्रेशंस होती हैं, इसलिए मंत्रों का उच्चारण किया जाता है, क्योंकि वो एक एक शब्द या तो आप मंत्र उच्चारण जो भी कर रहे हैं एकदम सही तरीके से करें। हम जल्दी जल्दी में राम को भी मरा मरा बोलने लग जाते हैं। तो आपको ये बात ध्यान रखनी है, आप मंत्रों का उच्चारण कर सकते हैं, जहाँ बैठे हैं तो मंत्रों का उच्चारण आप करें, लेकिन आप जब ध्यान में बैठे हैं तो आपको कोई उच्चारण नहीं करना, क्योंकि उच्चारण के द्वारा आपकी ऊर्जा जो है वो बाहर निकल रही है और हम ये चाहते हैं कि हमारी ऊर्जा पूरी की पूरा पूरी की पूरी अंदर जाए, इसलिए मंत्रों का उच्चारण हम इस anapanasati ध्यान में पति सर ने हमें नहीं बताया। वो तरीका अलग है, ये तरीका अलग है। ये ध्यान का है। ध्यान में आप अपने अंदर जाएंगे, अपनी श्वास के द्वारा अपने ही अंदर जाएंगे, अपने आप को पहचानेंगे और मंत्रों के द्वारा आप उस वातावरण की ऊर्जा को अलग रूप में महसूस करेंगे। दोनों चीजें अलग है, आप कंपैरिजन नहीं कर सकते किसी भी चीज को किसी के साथ।
जी, तो अमित जी, आशा करते हैं कि आपको आपके प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। इसी के साथ अन्य दर्शक हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आइए जान लेते हैं उनका प्रश्न। हेलो
जी मैम, आप नमस्कार मैम, मैं दिनेश सिंह श्रीवास्तव, मैं दिनेश सिंह श्रीवास्तव जयपुर से बोल रहा हूँ।
जी, नमस्कार, नाम बताएं। जी, क्या प्रश्न है आपका?
मेरी आवाज़ पहुँच रही है? मेरी आवाज़ थोड़ी सुन पा रही है आप?
जी सर, हम आपको सुन पा रहे हैं, क्या प्रश्न है आपका?
मुझे ये पूछना है मैम से, मेरी सेवेंटी एट ईयर्स मेरी एज है और मैं वैसे फिट हूँ, फिजिकली फिट हूँ और करीब डेढ़ घंटा तो कम से कम मैं डेली ध्यान करता ही हूँ। उसके बाद करीब तीन घंटा के बीच जितना समय मिलता था डेढ़ घंटा मैं करता हूँ मिनिमम, और उतना जितना हो पाता जितना समय मिलता करता हूँ। मुझे एक ही पूछना है ये जो अवेयरनेस कहते हैं आप लोग, मैं समझता हूँ कि अवेयरनेस मेरी और माइंडफुलनेस दोनों करीब करीब एक ही चीजें हैं, जैसा मेरा कॉन्सेप्ट है।
जी।
वो नहीं मुझे माइंडफुलनेस नहीं हो पाती है। जब भी मतलब करने का लाइफ में डेली ध्यान की बात नहीं है, ध्यान में मैं विचार व्यवस्था पहुंच जाता हूँ, करीब आधे घंटे के अंदर मैं मतलब वो थॉटलेस हो जाता हूँ, जीरो स्टेट में आ जाती है, कोई दिक्कत नहीं। मैं बाकी के समय में मैं चाहता हूँ मुझे प्रेजेंट में माइंडफुलनेस में रहना चाहिए, अवेयरनेस में रहना चाहिए, वो नहीं हो पाता है। हमेशा कभी ध्यान कहीं चला जाता है, ध्यान आ जाता है कि ताला बंद कर रहा हूँ, बंद कर दिया, ध्यान कहीं और चला गया, फिर चेक करता हूँ किया नहीं किया, इस तरीके की चीजें होती रहती हैं। मेरे प्रयास होने के बावजूद मैं उस पर कुछ मतलब कुछ का वो प्रभावित नहीं हो पा रहा है, तो मैं मार्ग, मैं, मैं मैडम का मार्गदर्शन चाहता था।
जी सर।
जी सर, जैसे आपने कहा अवेयरनेस और माइंडफुलनेस, जब आप ध्यान में करते हैं, ध्यान में बैठते हैं तो आप थॉटलेस हो जाते हैं और उसके बाद आपका माइंडफुलनेस या अवेयरनेस नहीं रहती बाद में, जैसे आप कह रहे हैं वो पूरे दिन के लिए होती है। अवेयरनेस जैसे आप अवेयर हैं, आप क्या बोल रहे हैं, जागरूक होना, आप क्या सोच रहे हैं वो आपको मालूम होना चाहिए, आप क्या कर रहे हैं वो आपको मालूम होना चाहिए। और माइंडफुलनेस होती है कि आप जो काम कर रहे हैं आप पूरी तरह से उसके साथ ही रहें। जैसे आप मान लीजिए ऑफिस में काम कर रहे हैं, आप एक फाइल को पढ़ रहे हैं, आप फाइल को तो पढ़ रहे हैं लेकिन आपका थॉट कहीं और जा रहा है, तो वो माइंडफुलनेस नहीं है। उसको पूरा उसी फाइल के साथ आप पूरी तरह से कनेक्ट रहें, उस पेज को पढ़ते हुए आप पूरा पूरा आपका माइंड जो है वही होना चाहिए, उसे हम माइंडफुलनेस कहते हैं। और अवेयर आपको ये पता होना चाहिए कि मैं क्या कर रहा हूँ, मैं इस समय क्या सोच रहा हूँ, मैं इस समय क्या आ, मेरी गतिविधि है, क्या मेरा एक्शन है। ये सब चीज़ें धीरे पूरा दिन आपको इसके लिए प्रैक्टिस करनी होगी, तब आपको समझ में आएगा। जैसे आपके माइंड में कोई थॉट आया, आप तुरंत अवेयर हो के देखिए कि मैं इस समय मैं काम तो कुछ और कर रहा हूँ लेकिन मैं सोच कुछ और रहा हूँ, तो वो आपको दोनों चीज़ों में आपको देखना होगा।
जी, तो सर आशा करते हैं कि आपको आपके प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। जी, तो मैम अन्य दर्शक हमारे साथ जुड़ चुके हैं, उनका प्रश्न भी जान लेते हैं। हेलो।
हेलो।
जी नमस्कार, नाम बताएं अपना।
जी मैम, मेरा नाम रेणुका है।
जी रेणुका जी, कहाँ से बात कर रही हैं?
मैं अगरतला से बात कर रही हूँ।
जी, क्या प्रश्न है आपका?
मैम मेरा प्रश्न है कि कहते हैं कि कर्मों का फल हमें मिलता है, ठीक है? तो जैसे अगर माँ बाप के जो कर्म होते हैं, क्या उसका फल उनके बच्चों को भुगतान करना पड़ता है?
हेलो, जैसे आपने कहा कर्मों का फल मिलता है, ये बात बिल्कुल सही है कि आपको कर्मों का फल तो भोगना ही है, चाहे इस जन्म के कर्म जितने आपने भोगने थे इस जन्म में भोगेंगे, बाकी अगले जन्म में जाएंगे। और बच्चों के कर्म या माँ बाप के कर्म, बच्चे तो खुद अपने माँ बाप को चुनते हैं, उनका कार्मिक अकाउंट होते हैं अपने पेरेंट्स के साथ, तभी वो अपने पेरेंट्स को चुनते हैं कि पास्ट लाइफ में उन्होंने उनके साथ उनका क्या व्यवहार रहा। मान लीजिए एक मैं बताती हूँ आपको, एक एग्जांपल देती हूँ। जैसे आप एक वीडियो देख रहे हैं, आपकी मूवी, शादी की मूवी है मान लीजिए, शादी की वीडियो बनी, आप किसी फंक्शन में गए, आपने वो वीडियो में उस टाइम आपने जैसे मर्जी खाया पिया, आपकी रिकॉर्डिंग हो गई है ना, और उसके बाद क्या होगा, जब आपने वीडियो देखी तो आपने देखा आपके बाल सही नहीं है, आपकी साड़ी सही नहीं है, तो आप नेक्स्ट टाइम क्या करेंगे, आप ये सोचेंगे ना कि आ, मैं अब नेक्स्ट टाइम जब भी वीडियो बनेगी तो मैं थोड़ा अवेयर रहूँगी, अपनी साड़ी को ठीक रखूँगी, मैं ठीक से खाऊंगी, मेरा पोज ठीक आना चाहिए, ये सब चीज़ें होनी चाहिए। तो उसी तरह से जब आप अपने पेरेंट्स को चुनते हैं तो अपनी पास्ट लाइफ में आपने उस लाइफ में जब आपकी जर्नी अभी ख़त्म हुई और नेक्स्ट जन्म में आप बर्थ लेने जा रहे हैं, तो आप अपने पेरेंट्स को देखेंगे कि उनके साथ मेरा कितना लेसन रह गया, मैंने उनके साथ क्या चीज़ सीखनी थी और क्या चीज़ मेरी रह गई। तो उनको मुझे भाई के रूप में लेना है, बहन के रूप में लेना है। सिबलिंग्स भी आप खुद चूज़ करते हैं, अपने हस्बैंड और वाइफ को भी आप खुद चूज़ करते हैं और अपने पेरेंट्स को भी आप खुद चूज़ करते हैं। इवन प्लेस भी, बर्थ प्लेस भी आपका खुद का होता है। तो ये आपके कार्मिक अकाउंट के द्वारा होता है। कोई किसी का फल भोगता नहीं है, सब अपने अपने फल भोगने आए हैं, लेकिन किसका किसके साथ कितना कार्मिक अकाउंट है वो उसको पूरा करने के लिए, बैलेंस करने के लिए उस पर्सन के साथ आता
जी, तो रेणुका जी, आशा करते हैं कि आपको आपके प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। जी, तो मैम जैसे कि आपने कहा कि ध्यान की बहुत ही सिंपल विधि है anapanasati ध्यान की, अपनी सांसों से जुड़ना है, अपने हाथों को क्रॉस करना है, आंखों को बंद करना है और अपने पैरों को क्रॉस करना है। तो मैम जब लोग नया नया ध्यान सीखते हैं और सेम विधि से ध्यान करते हैं तो उनके अनुभव अलग अलग क्यों होते हैं, सेम क्यों नहीं होते?
है। देखिए, practice makes the man perfect जो होती है ध्यान में आप अभी आए, हम अभी जैसे हमने ए बी सी डी सीखी तो अब हम सीधा तो बैट कैट रेट नहीं बोल सकते ना, हम अभी A for apple B for boy ही सीखेंगे, ए का एक एक अल्फ़ाबेट ही सीखेंगे। तो वही है कि आप जब नए नए आते हो, आप ध्यान कर रहे हो, जितना जैसे जैसे ध्यान करोगे आपके अनुभव ज़्यादा होने लगेंगे। या आप पास्ट लाइफ से आप ध्यानी बने हो, पास्ट लाइफ से आपका बहुत रहा है, आप ध्यानी रहे हो पास्ट लाइफ में, बहुत आपका जीवन रहा होगा, तो आप जल्दी से कनेक्ट हो जाते हो और आपके ध्यान के अनुभव जल्दी से आपको आने लग जाते
जी, तो यानी कि मैम सबके अनुभव जो है अलग अलग इसीलिए होते हैं।
हैं। हाँ जी,
जी, तो मैम आप इस कार्यक्रम में आए, इतना सारा ज्ञान आपने हमारे साथ साझा किया, इतने सारे दर्शकों के प्रश्नों के उत्तर आपने हमें दिए, साथ ही साथ सोशल मीडिया के माध्यम से जो प्रश्न हमारे पास आए थे हमने प्रयास किया कि उनके प्रश्नों के उत्तर भी उन तक पहुंच सके। तो मैम आपका कार्यक्रम में आने के लिए अपना कीमती समय निकाल के बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you thank you.
ji.
तो दर्शकों, इसी के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए, इस कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। हम हर हफ्ते शुक्रवार और शनिवार को शाम चार से पाँच बजे तक ये कार्यक्रम लेकर आते हैं आपके लिए, आपके जीवन में चल रही तमाम उलझनों, तमाम परेशानियों को दूर करने के लिए, ध्यान और अध्यात्म से जुड़े आपके सभी प्रश्नों को दूर करने के लिए, आपके सभी प्रश्नों के उत्तर आप तक पहुंचाने के लिए। बस आपको करना इतना है, स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे नंबर्स पर कॉल करना है और आपको आपके सभी प्रश्नों के उत्तर हमारे सीनियर पिरामिड मास्टर आपको ज़रूर देंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले शुक्रवार और शनिवार को शाम चार से पाँच बजे। तब तक के लिए देखते रहे pmc hindi चैनल। नमस्कार।
pmc Hindi बदले जीवन बदले जीवन, घर घर में सत्य का दर्शन, सत्य दर्शन।